पूर्वत्तर भारत सहीद 11 राज्यों में भुकम भारत के पूर्वत्तर राज्यों सहीद 11 राज्यों में सोवार तड़के आए भुकम में अब तक 5 लोग मारे गए है हाला कि मौत का अकड़ा बढ़ सकता है दूसरी और इस भुकम से भारी नुकसान हुआ है भुकम का केंदर भारत म्यामार सीमा पर मडिपूर के तेंगलांग जीले में था और इसकी तीवरता रियेक्टर स्केल पर 6.7 रही अब तक 5 जटके महसूस किये गए है मौसम विभाग के मुताबिक भुकम का केंदर इंफाल से करीब 33 किलोमेटर दूर जमीन के 17 किलोमेटर के अंदर बताया जा रहा है ग्रहम अंदरी राजनास सीहा फिलाल असम में है और NDRF की 12 टी में मनिपूर भेज दी गई है दूसरी और नरेन मोदी ने ट्विट करकर कहा कि उन्होंने असम और उसके आसपास के शेत्रों में आये भुकम के हालात पर असम के मुख्यमंतरी गोगई से फोन पर बात करकर पूरिस्तिती का जायजा लिया है भुकम का सबसे ज़ादा असर पश्चिम बंगाल और पुरुवत्तर के राज्यों पर पड़ा मौसम विभा के मुताबि मणिपूर, नागालेन, अरुनाचल प्रदेश और असम में भुकम के जटके करीब एक मिनिट तक महसूस किये गए भुकम का असर जारखंड बिहार और उत्तर तक महसूस किया गया पठान कोट हमले में पांच आतंग की धेर, साथ जवान शहीद, ऑपरेशन अभी भी जारी पंजाब के पठान कोट में स्तिप भारतिय वायु सेना के फॉरवर्ड बेस पर दो जन्वरी को हुए आतंग की हमले के बाद अभी भी अभियान जारी है इस अभियान में अब तक साथ जवान शहीद हो चुके है जबकि पांच आतंगवादियों को मार गिराया है अभी भी दो आतंगवादी छिपे होने की खबर है सोवार को भी मोके पर हेलिकॉप्टर आस्मान में चक्कर लगा रहा है इसके साथ ही रुक रुप कर फाइरिंग की आवाजे भी आ रही है पढ़ान कोट स्टेशन के O.C.J.S. दूमन ने कहा कि ऑपरेशन अब बिजारी है और हमें जानकारी नहीं है कि एरफोर्स स्टेशन के भीतर कितने आतंग की छिपे है बीतिरात इस सम्मन में प्रधान मंत्री मोदी ने एक हाई लेवल मीटिंग कर स्थितिका जाय जलिया और भविश्य की रणनीती पर चर्चा की इंदिरा गांदी के हत्यारों का शहीद के रूप में सम्मान पूर्व प्रधान मंतरी इंदिरा गांधी के हत्यारे के हरसीह, सत्वन सीह और बेयन सीह का रईवार को दिल्ली के मोती बाग गुरुद्वारे में Six Students Federation की तरफ से आयोजितिक कारेकरम में शहीत के रूप में सम्मान किया गया उनके परिजोनों को भी यहां आयोजितिक सम्मारों में सम्मानित किया गया सम्मारों में अकाली दल की निता मोजूत रहे गुरुद्वारे के प्रमुग ग्रंथी ने के हरसीह की विद्वा को सीरोपा देकर सम्मानित किया जो दिल्ली में रहती है इस समान को लेकर सभी राजनेतिक दलों ने निंदा की है